Bharatiya Janata Party और उसके सहयोगी आनंद मोहन की रिहाई का विरोध क्यों कर रहे हैं? आनंद मोहन की रिहाई के विरोध में ऐसे खुलकर क्यों उतर गए हैं? बात सिर्फ सुशील कुमार मोदी की नहीं है, सम्राट चौधरी भी हैं, चिराग पासवान भी हैं। ये लोग खुले तौर पर आनंद मोहन की रिहाई का विरोध कर रहे हैं। इसकी वजह क्या है? आखिर क्या वजह है? क्योंकि आनंद मोहन तो बिहार में सवर्णों के, खासतौर पर राजपूतों के बड़े नेता माने जाते रहे हैं और राजपूत बिरादरी का वोट जो है Bharatiya Janata Party के कोर वोट बैंक में तब्दील हो चुका है। ऐसे में अपने कोर वोट बैंक की कोई परवाह नहीं कर रही है बीजेपी या उनके सहयोगी दल। चिराग पासवान को नेक्स्ट सीएम घोषित करने वालों में बड़ा नाम आता है उस बिरादरी का जिससे खुद आनंद मोहन आते हैं, लेकिन चिराग पासवान भी विरोध कर रहे हैं। सम्राट चौधरी तो सीधे अपराधी कह रहे हैं। क्या वजह है? क्या इन लोगों को राजपूत वोट बैंक छिटकने का डर नहीं समा रहा है? कुछ वक्त तो वजह होगी। दरअसल देखिए, बिहार की राजनीति में आनंद मोहन को लेकर जो चल रहा है वो विशुद्ध तौर पर जाति का गणित है, विशुद्ध तौर पर सियासत का गणित है। सियासत में, बिहार की सियासत में जाति का महत्व और जाति के मूल्यांकन से इनकार नहीं किया जा सकता कि बिहार में जाति ही सच्चाई है और जाति ही बिहार की राजनीति का प्रथम अध्याय है। जाति से ही बिहार शुरू होता है। बात करते हैं चिराग पासवान की। चिराग पासवान कह रहे हैं कि वो आनंद मोहन की रिहाई का उन्होंने विरोध किया और वो कहते हैं कि राजनीतिक फायदे के लिए कानून का दुरुपयोग किया जा रहा है। व्यक्ति विशेष को रिहा करने के लिए कानून में अचानक से किया गया यह बदलाव कहीं ना कहीं जाति आधार पर बांटने की साजिश है, ये कहा है चिराग पासवान ने। उसके बाद सम्राट चौधरी की बात कर लेते हैं तो सम्राट चौधरी साफ तौर पर कहते हैं कि बीजेपी न कभी किसी अपराधी के पक्ष में कल थी, न बीजेपी किसी अपराधी के पक्ष में आज है। बीजेपी न अपराधियों का समर्थन करती थी, न करती है और न कभी भविष्य में करेगी। आनंद मोहन को अपराधी तक कह दिया जा रहा है। दरअसल इसके पीछे जो जातियों का गणित है, जो जातियों का वोट प्रतिशत है, वो बड़ा मायने रखता है। आप गूगल करिए और 2011 में जो जनगणना हुई, चूंकि जातीय जनगणना इस बार हो रही है, लेकिन अनुसूचित जाति अनुसूचित जातियों की संख्या की गिनती पहले भी होती रही है। 2011 में जब जनगणना हुई थी तो उस समय बिहार में जो दलित समुदाय है उनकी संख्या 15% बताई जाती थी और राजपूतों की संख्या 5-6% बताई जा रही है। और जिस तरीके से आनंद मोहन और जी कृष्णैया वाले मैटर को बड़ा कर दिया गया है, जहां एक डीएम को जिनकी हत्या हुई थी उनको दलित बताया जा रहा है, वहीं आनंद मोहन तो राजपूत बिरादरी से आते ही हैं।
तो दूसरी पार्टियां जो है, जैसे महागठबंधन, आनंद मोहन को छोड़ने के पीछे अगर 6 प्रतिशत राजपूत वोट देख रही है तो दूसरी पार्टियां 15 फीसदी दलित वोट भी देख रही है। अगर महागठबंधन की नजर में 6 फीसदी राजपूत कीमती हैं तो बीजेपी गठबंधन की नजर में 15 फीसदी दलित उनसे भी ज्यादा कीमती हैं, क्योंकि एक एक वोट, एक एक प्रतिशत वोट का महत्व आज की तारीख में बिहार की राजनीति में है। जिस तरीके से जाति के खांचे में बिहार में वोट बढ़ चुका है, और वैसे में आने वाले लोकसभा चुनाव में जब बिल्कुल नया समीकरण होगा, इस बार के समीकरण की तरह तो कभी चुनाव ही नहीं हुआ होगा। 2014 में भी नीतीश कुमार बीजेपी से अलग थे, लेकिन नीतीश कुमार पूरी तरीके से अलग होकर चुनाव लड़ रहे थे। इस बार महागठबंधन है, Janata Dal United और RJD एक साथ आकर चुनाव लड़ेंगे और आनंद मोहन के जरिए बिहार में जिस सियासत को साधने की कोशिश महागठबंधन कर रही है, बीजेपी के रणनीतिकार, बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व इसको बहुत गहन निगाहों से देख रहा है, बहुत सूक्ष्म अध्ययन अध्ययन कर रहा है। और जहां महागठबंधन 6 प्रतिशत राजपूत वोटों पर निशाना साध रही है, जहां 6 प्रतिशत वोटों पर नजर गड़ाए हुए है, वहीं Bharatiya Janata Party 15 फीसदी दलित वोटरों पर नजर गड़ाए हुए है। यही वजह है कि बीजेपी के कुछ एक नेताओं को छोड़ दें तो लगातार आनंद मोहन की रिहाई का विरोध हो रहा है। सुशील कुमार मोदी ने तो इसकी शुरुआत की थी, चिराग पासवान भी पीछे नहीं है, सम्राट चौधरी भी पीछे नहीं है। वहीं अब इसको दलित अस्मिता का भी मुद्दा बना दिया गया है। बहुत होशियारी से, बहुत चालाकी से महागठबंधन और एनडीए के बीच बिहार में तू डाल डाल मैं पात पात की राजनीति चल रही है। इसका अंजाम क्या होगा ये तो चुनाव के नतीजों के बाद ही पता लगेगा।